Class 10 maths NCERT exemplar exercise 8.3, इसका क्वेश्चन नंबर 11 इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपको Simplify करना है ये जो पूरा एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको Simplify करने पे वैल्यू हमारी क्या आएगी, तो देखो one plus tan square theta, ये आइडेंटिटी आपने पढ़ी होगी, ये क्या होता है आपका सेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है, ये हो गया। बाकी इन दोनों को देखो, ये कुछ ऐसे नहीं दिख रहे हैं, ए माइनस बी इस तरह से ब्रैकेट में ए प्लस बी इस तरह नहीं दिख रहे हैं, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, A square minus B square, ठीक है। तो हम इस तरह से लिख सकते हैं, यानी वन का स्क्वायर वन ही रहेगा माइनस साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो ये हमारा सेक स्क्वायर थीटा है और one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो आगे हम क्या कर सकते हैं, तो ये जो हमारा सेक और कॉस है ये एक दूसरे का इनवर्स होता है, यानी हम कॉस थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, वन बाई सेक थीटा, ठीक है। तो चाहे कॉस को सेक में बदल लो या सेक को कॉस में बदल लो, जैसे मान लो हम कॉस को ही बदल लेते हैं तो sec square theta multiply by one upon cos का क्या हो जाएगा, सेक हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा। तो ये कैंसिल हो गया, हमारा क्या आ जाएगा वन, तो इसकी वैल्यू हमारी वन आ जाएगी। और भी क्वेश्चन के सोल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Chapterwise Playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.